आदेश जय श्री महाकाल। प्रत्येक मनुष्य के जीवन में धन की आवश्यकता होती है और प्रत्येक मनुष्य ऐसे कर्म करने की चेष्टा करता है जिससे कि उसके धन की जो स्थितियाँ हैं उनमें सुधार हो सके, उसके धन के मार्ग बन सके। बहुत सारे लोग हैं जो बहुत मेहनत करते हैं, बहुत सारे कार्य करते हैं, लेकिन उनके अनुसार उन्हें अच्छा लाभ नहीं मिल पाता है। या कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो किसी भी चीज़ को करने की चेष्टा करते हैं, हमेशा उस चीज़ में उन्हें नुकसान ही होता है। तो ऐसे लोगों का जो स्थिति होता है वो इस कारण से होता है क्योंकि उनके अंदर जो एक तत्व होता है प्रत्येक व्यक्ति के अंदर, निधि तत्व, उस तत्व की कमी होती है। यही कारण होता है कि जो ऐसे लोग हैं जिनके अंदर निधि तत्व की कमी है, श्री तत्व की कमी है, ऐसे व्यक्ति यदि आपके संपर्क में आते हैं तो आपके भी धन के मार्ग अवरुद्ध होने लगते हैं। ऐसे व्यक्तियों के कारण आपके भी बन रहे कार्य रुकने लगते हैं। इसलिए ऐसे व्यक्तियों को चाहिए कि वो अपने निधि तत्व को प्रबल करें ताकि उनके जीवन में भी धन के मार्ग बन सकें और इसके साथ-साथ वो जिनके साथ जुड़े हैं उनके भी धन के मार्ग अवरुद्ध ना हो। इसलिए आसुरी लक्ष्मी माँ का मंत्र जो कि सबसे तीक्ष्ण प्रभावी है, और ऐसा व्यक्ति यदि आसुरी लक्ष्मी माँ के मंत्र जाप करता है, ओम ह्रीम आसुरी लक्ष्मी ह्रीम नमः, ये सौम्य मंत्र है, तीक्ष्ण मंत्र, ओम ह्रीम ह्रीम आसुरी लक्ष्मी ह्रीम ह्रीम फट। यदि व्यक्ति ये मंत्र जाप करता है तो इससे जो उसका निधि तत्व है वो धीरे धीरे प्रबल होने लगता है, और इसके बाद जब वो प्रबल होने लगता है तो व्यक्ति के जो कार्य बन रहे नहीं थे वो बनना प्रारंभ हो जाते हैं, रुके हुए कार्य बनने लगते हैं। यदि कहीं पर बहुत लंबे समय से धन फंसा हुआ है और व्यक्ति उससे मांगता है और वो धन नहीं दे रहा है, तो यदि वो सही से जाप करेगा नित्य तो धन वापस लौटने के भी मार्ग बनते हैं। इसके अलावा यदि कई बार व्यक्ति का धन ऐसी जगह फंसा है कि किसी व्यक्ति के पास पैसा फंसा तो है, वो देना भी चाह रहा है, लेकिन उनकी व्यवस्था नहीं है, तो व्यक्ति को कहीं और से उसी तरीके का धन की व्यवस्था होने लगता है। तो इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को चाहिए जिसका श्री तत्व कम है, अर्थात कि जो मेहनत तो बहुत कर रहे हैं, धन के मार्ग नहीं बन रहे हैं, उन्हें चाहिए कि वो आसुरी लक्ष्मी माँ का जाप करें।
लेकिन कई सारे लोग होते हैं जो आसुरी लक्ष्मी माँ का नाम सुन के डर जाते हैं क्योंकि आसुरी शब्द लगा हुआ है। और ये चीज़ के विषय में हम कई बार बता चुके हैं कि भय वाली बात नहीं है। माँ का पाताल स्वरूप, आसुरी लक्ष्मी माँ का स्वरूप, लक्ष्मी माँ एक ही है, कोई अलग नहीं है। तो ये जो स्वरूप है ये उनका पाताल में विराजित स्वरूप है आसुरी लक्ष्मी, जिसकी स्थापना दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी ने की थी। लेकिन इसके साथ साथ जो व्यक्ति ऐसे भय खाते हैं वो लोग अन्य शक्तियों की आराधना कर सकते हैं, जैसे कुबेर महाराज का जाप कर सकते हैं या यक्षिणी का मंत्र जाप कर सकते हैं या इसके अलावा धनदा यक्षिणी का मंत्र जाप कर सकते हैं। ये बहुत सहज है। धनदा यक्षिणी मंत्र जाप में व्यक्ति को ये भय नहीं रहेगा कि हाँ इसमें आसुरी शब्द जुड़ा हुआ है या भय की कोई अवस्था व्यक्ति को लगे। तो ये हमने साधना दी हुई है, पहले के वीडियोस में भी दिया हुआ है। छोटा सा मंत्र है, ओम ह्रीम धनदा यक्षिणी नमः, ओम ह्रीम धनदा यक्षिणी नमः। ये छोटा सा मंत्र है। ये मंत्र जाप करने से व्यक्ति के धन के मार्ग बनने लगते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि एक दिन में ही कार्य हो जाएगा। कम से कम नित्य 51 माला या 61 माला, यानी कि इक्यावन सौ मंत्र जाप या इकसठ सौ मंत्र जाप नित्य जब व्यक्ति करता है, तब धीरे धीरे जो उसका कमजोर निधि तत्व है वो प्रबल होने लगता है और 20-25 दिन में व्यक्ति को खुद से आभास होने लगता है कि उसकी धन की स्थितियां सही हो रही हैं, या कहीं पर ऑफिस में किसी के साथ ऐसे प्रकरण बन रहे हैं कि उसको नौकरी से निकाला जाना है तो नौकरी से नहीं निकाला जाएगा, या व्यक्ति नौकरी खोज रहा है, नौकरी नहीं मिल रही है, तो यदि वो ऐसे जाप करेगा तो उसको नौकरी जल्दी मिल जाएगी। कई जगह पे धन फंसा हुआ है और यदि वो ऐसे मंत्र जाप करता रहता है तो धन वापस लौटने की संभावनाएं बढ़ने लगती हैं। तो इस तरीके से मंत्र जाप करने से व्यक्ति के जीवन में बहुत सारी स्थितियां प्रकट होती हैं। लेकिन इसके साथ में जो लोग अधिक मंत्र जाप नहीं कर सकते हैं वो लोग कवच मंगा सकते हैं, आसुरी लक्ष्मी कवच मंगा सकते हैं। उसको धारण करने से व्यक्ति के धन के मार्ग बनते हैं। यदि अधिक मंत्र जाप नहीं कर सकता है व्यक्ति तो कम मंत्र जाप में भी उसको अच्छा लाभ मिलता है। इसके साथ साथ जो लोग धनदा यक्षिणी मंत्र जाप करते रहे हैं और उन्हें बहुत अच्छा प्रभाव प्राप्त हुआ है, तो वो लोग यदि चाहें तो धनदा यक्षिणी कवच ऑर्डर करके मंगा सकते हैं, क्योंकि इस समय पे एक बार पुनः धनदा यक्षिणी कवच की राशि कम कर दी गई है, उस पर एक बार पुनः डिस्काउंट दिया गया है कवच पे। और ये ऑफर केवल आज यानी कि 31 मई को और इसके अलावा 1 जून को केवल दो दिन के लिए ऑफर है। दो दिन में जो लोग भी अगर ऑर्डर करना चाहते हैं धनदा यक्षिणी कवच यंत्र तो वो ऑर्डर कर सकते हैं। इस पे पहले की भांति छूट दी जा रही है। तो जो भी जानकारी है वो आप व्हाट्सएप पर मैसेज करके ले सकते हैं। यदि आप भी धनदा यक्षिणी कवच यंत्र मंगाना चाहते हैं तो आप 9354745460 इस पर आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। आज अथवा कल में यदि आप ऑर्डर करेंगे तो आपको धनदा यक्षिणी जो कवच है उसकी जो निछावर राशि है उस राशि से कम में आपको मिल सकता है, यानी कुछ छूट आपको मिल सकती है। यदि इन दो दिन के अलावा आप कभी भी फिर आप ऑर्डर करेंगे तो जो उसकी राशि है आपको उसी राशि में जाना पड़ेगा। और जो लोग नहीं कवच ले सकते हैं या जिनकी ऐसी आर्थिक स्थिति नहीं है कि वो कवच ले सकें, वो लोग निःशुल्क दी हुई साधनाओं का लाभ लें और जो मंत्र बताए हैं उनका भी लाभ ले सकते हैं। एक और महत्वपूर्ण बात, कई बार लोग इस बात से भी कंफ्यूज होते हैं, लोगों का कहना होता है कि आपने जो धनदा यक्षिणी मंत्र बताया है यूट्यूब वीडियोस में, ओम ह्रीम धनदा यक्षिणी नमः, ये मंत्र अलग है और जो कवच आप भेजते हैं, कवच के साथ जो लेटर होता है जिसमें सारे कवच को धारण करने के नियम प्रणालियां होती हैं, उसमें जो आपने हमें मंत्र जाप करने के लिए दिया है वो अलग है। तो देखिए, ये बात बिल्कुल सहज है, स्पष्ट हो जाने वाली बात है कि जब आप किसी चीज़ के लिए राशि दे रहे हैं तो आपको जाहिर सी बात है कुछ विशेष दिया जाएगा अन्य लोगों से। बाकी का जो निःशुल्क संभव है वो भी हम कोशिश कर, करते हैं कि लोगों को लाभ मिल सके। इसलिए जो यूट्यूब वीडियो में धनदा यक्षिणी मंत्र जाप दिया है उस वो मंत्र अलग है और जो धनदा यक्षिणी कवच यंत्र अब के समय में लोग लेते हैं उनको जो मंत्र जाप दिया जाता है कवच के साथ में जो मंत्र होता है वो मंत्र अलग है। इसलिए विचलित ना हो, क्योंकि जो कवच के साथ मंत्र होता है उसकी पावर ज़्यादा होती है और कवच धारण करने के बाद वो जल्दी तीव्र प्रभावी होता है। तो इसलिए जितने भी ऐसे लोग हैं जिनके जीवन में धन की समस्याएं हैं या कार्यों में रुकावट आ रही है, तो आपको निश्चय ही निधि तत्व को अपने बढ़ाना चाहिए ताकि आपके बन रहे कार्य जो हैं वो और तीव्र गति से बन सकें और इसके अलावा जो आपके कार्य बिगड़ रहे हैं वो सही हो जाएं और सही से वो बनने प्रारंभ हो जाएं और आपके जीवन में धन की स्थितियां प्रकट होने लगें। आदेश, जय श्री महाकाल।
यदि आप जीवन में आर्थिक व पारलौकिक समस्याओं से परेशान हैं अथवा किसी भी तरह का साधना संबंधी मार्गदर्शन, आध्यात्मिक अथवा भौतिक मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं तो कॉल मी फोर ऐप से कॉल करें। डाउनलोड करें कॉल मी फोर ऐप और सर्च करें विश्वनाथ अघोरी, रहस्यों का सौदागर, विचारों का समंदर।